वैसे तो कोरोना महामारी को पुरिदेश को लॉक डाउन कर सभी राज्यों की सीमा को सील कर दिया गया है ताकि कोई व्यक्ति एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर नहीं जा सके लेकिन इस दावे की सच्चाई उस समय सामने आ गई जब नागपुर से 300 किलो मीटर की दूरी तैकर एक परिवार जवलपुर के रामपुर छाप्रा पहुंचा हालाकि स्थानिये लोग की जाग रुकता के चलते ततकाल पॉलिस को सूचना दी गई जिसके बाद मामली की जांच की जा रही है वहीं कलेक्टर भरतियादव का कहना है कि यदि परिवार बिना पास आया है तो उसके खिलाफ एफायार दर्स की जाएगी अभी बड़ा संकट का समय है लेकिन हम सबको मिल के उसमें जो है निपटना है तो जो भी जानकारी उसको छपाइए नहीं बताइए जस्शे कि उसमें जो हमें आगे की कारवाही करने हम कर पाएं और आप भी आप पे भी कोई ऐसी कारवाई ना हो जाए जिससे कि फिर आपको आगे समझ जाओ कि चला रहा था हम लोग आए था वहां से किसी ने पूलिस बाला मिला और हम लोग यहां पांच बज़े निइक यह तन कर दिए और आके मेरे घर पे चौड़ा अपनी काल रेके चला से नाधपुर से गप्लड़र वाल यह किस दिन की बात है यह आज की बात है कि यारा तारीक कि वजे आप के सिप्रगार की कारवाही आप से नाके कुछ अप सुभेर दो बज चले हैं तो बहुत पांच बज़े आ पहां गए तिन घंटे में तिन गंडम कैसे जाएंगे नागपुर शापर में तो यहां पे इनके किरायदार है नागपुर से आए हैं जिनकी संक्यतीन है मुहमत कर के नाम है उनका वो उनके पतनी और बच्चे आज ही नागपुर से आए हैं जिनको हम कॉरेंटाइन करने जा रहा है चोगदा दिवस की और उसमें जो है हमने डॉक्टर की टीम से भी बात करिये हैं वह अभी प्रोसेस सुरू करेंगे उनकी जाच की और जो भी और कबर्मेंट प्रदेश